हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ Vivo की तरफ से एक नया प्रीमियम स्मार्टफोन, Vivo का लेटेस्ट V29e, जो लेटेस्ट लॉन्च करा है दोस्तों Vivo ने इंडिया के अंदर। तो इस वीडियो में हम इसके बारे में बात करेंगे दोस्तों, ये स्मार्टफोन आपको कैसा मिलता है और अगर आपका बजट दोस्तों सत्ताईस, अट्ठाईस हज़ार, उनतीस हज़ार तक है तो आपको ये Vivo का V29e kharidna चाहिए या नहीं kharidna चाहिए, जानेंगे इस वीडियो के अंदर। तो जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा दोस्तों Vivo का V29e जो है आपको बेस वेरिएंट आपको मिलता है इसका सबसे सस्ता सत्ताईस हज़ार का, जिसके अंदर आपको आठ जी बी रैम मिलती है एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ। और दूसरा वेरिएंट आपको मिल जाएगा उनतीस हज़ार का, दो हज़ार महंगा, जिसके अंदर आपको दोस्तों दो सौ छप्पन जी बी इंटरनल स्टोरेज मिल जाएगी, two fifty six G B storage. और जो ये मेरे पास है ये दोस्तों सत्ताईस हज़ार वाला वेरिएंट है। चलिए अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर आपको जो फीचर्स मिलते हैं वो कैसे मिलते हैं। तो ये रहा कंप्लीट डिज़ाइन Vivo के V29e का। दोस्तों लुक वाइज तो इसका डिज़ाइन आपको बहुत ही कमाल का मिलता है, कलर भी काफ़ी ज़्यादा फ्रेश, काफ़ी यूनिक है। ऐसा कलर आपको बहुत ही कम स्मार्टफोन में देखने को मिलता है। रूबी टाइप का लेफ्ट साइड पर आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ग्लॉसी पैटर्न है जिसमें आपको Vivo की ब्रांडिंग मिलती है और दो कैमरे दिए गए हैं कुछ इस तरीके के पैटर्न में। कैमरे के पास से जो है दोस्तों आप देखेंगे तो गोल्डन कलर की फिनिश में आपको जो है इसका आउटलाइन टाइप की देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी कमाल की लगती है। और आधा पैटर्न जो है फ़ोन का आधे से भी ज़्यादा दोस्तों आपको मैट फिनिश में दिया गया है। तो डिज़ाइन की क्वालिटी तो बहुत बढ़िया और लुक वाइज भी बहुत अच्छा है। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको जो डिस्प्ले का साइज़ मिलता है वो मिलता है six point six seven inch के आसपास, तो साढ़े छः इंच से और ज़्यादा ही बड़ी डिस्प्ले इसके अंदर आपको मिल जाती है। तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है, डिस्प्ले का साइज़ आपको काफ़ी ज़्यादा बड़ा मिलता है। चलिए चलते हैं सेटिंग्स के अंदर, मैं आपको दिखा देता हूँ इसके अंदर आपको डिस्प्ले में रिफ्रेश रेट कितना दिया गया है, क्योंकि यूज़ करने में तो वैसे ये काफ़ी ज़्यादा स्मूथ ही लग रहा है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है। ये चीज़ आपको बहुत ही कमाल की मिल जाती है। इसके अंदर स्मूथनेस जो है इसके अंदर आपको बहुत ही बढ़िया दी गई है। तो फ़ोन को यूज़ करने का एक्सपीरियंस आपको गेमिंग के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ मिल जाएगा और नॉर्मल यूज़ के अंदर भी। तो दोस्तों ये चीज़ तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। इसके अंदर आपको डिस्प्ले में साइज़ भी बढ़िया मिलता है, इसी के साथ रिफ्रेश रेट भी बढ़िया दिया गया है। अब क्वालिटी कैसी है डिस्प्ले की, साइज़ डिज़ाइन तो बढ़िया है, लेकिन दोस्तों क्वालिटी कैसे मिलती है तो मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिज़ाइन भी बहुत बढ़िया है दोस्तों, पंच होल कैमरे वाला बीच में ही कैमरा है। इसी के साथ इसके अंदर आपको कर्व डिस्प्ले दी गई है जो कि एक एमोलेड डिस्प्ले, तो ये चीज़ भी बहुत बढ़िया है दोस्तों, क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, कलर्स वगैरह आपको बहुत ही कमाल के मिल जाते हैं, ब्राइटनेस वगैरह बहुत बढ़िया है। और दोस्तों कर्व डिस्प्ले तो ये चीज़ भी काफ़ी अच्छी है, एक्सपीरियंस आपको और भी ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगा। वैसे आपको फ्लैट डिस्प्ले वाले फ़ोन पसंद है या फिर दोस्तों कर्व डिस्प्ले वाले, कमेंट करके बताइएगा। इसी के साथ दोस्तों रिफ्रेश रेट भी बढ़िया मिल जाता है और जो है कलर्स वगैरह भी आपको बढ़िया दिए गए हैं, स्लिम भी बहुत ज़्यादा ये फ़ोन। तो दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी से लेकर साइज़, फीचर्स सभी चीज़ इसके अंदर आपको बहुत ही बढ़िया मिलते हैं इसके प्राइस को देखते हुए। तो ये चीज़ मुझे इसके अंदर जो है पर्सनली काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी। ओवरऑल सबसे इंपॉर्टेंट तो क्वालिटी है डिज़ाइन से भी पहले, तो वो चीज़ भी आपको बहुत बढ़िया ही मिलती है। एमोलेड डिस्प्ले है, आईपीएस नहीं दी गई, तो ये चीज़ बहुत बढ़िया है। इसी के साथ दोस्तों कलर्स वगैरह आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, कर्व डिस्प्ले से एक्सपीरियंस और बढ़िया हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको जो है बैक साइड से कुछ इस तरीके से पैटर्न मिलता है, मैं आपको डिफरेंट एंगल से दिखा देता हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए।
कुछ इस तरीके से आपको जो है रफ टाइप का डिज़ाइन मिलता है राइट साइड पर और लेफ्ट साइड से ग्लॉसी है। स्लिमनेस आप देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा स्लिम फ़ोन है। अगर आपको जो है दोस्तों पतले फ़ोन पसंद है तो ये आपको ज़रूर पसंद आएगा। नीचे की तरफ आपको जो है चार्जिंग पोर्ट, हेडफोन जैक तो नहीं दिया गया, स्पीकर मिल जाता है और सिम की ट्रे दी गई है। हेडफोन जैक इसके अंदर मिसिंग है दोस्तों, तो ये कमी देखने को मिलती है इसके अंदर। इसके अलावा दोस्तों सिम की ट्रे कैसी दी गई है मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ। तो इसके अंदर आपको सिम की ट्रे हाइब्रिड मिलती है दोस्तों, दो सिम कार्ड एक साथ लगा सकते हैं आप, लेकिन तीनों चीज़ें एक साथ नहीं लगा सकते। तो कुछ इस तरीके से आपको पैटर्न देखने को मिलता है। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन इतना स्लिम है कि मतलब बटन भी नहीं चमक रहा है कहाँ पर है। ऊपर की साइड से आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है, हेडफोन जैक इसके अंदर नहीं है। इसके अलावा दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर आपको डिस्प्ले के अंदर दिया गया है, साइड में नहीं मिलता, पावर के बटन के अंदर, डिस्प्ले के अंदर मिल जाता है। ये चीज़ और भी ज़्यादा बढ़िया है क्योंकि इसके अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। और दोस्तों इसके अंदर आपको जो कैमरा दिया गया है उसके बारे में बात करें, देखिए डिज़ाइन से फ़र्क नहीं पड़ता कितने कैमरे हैं, कितने एमपी का कैमरा है, लेकिन दोस्तों रियलिटी में जो आपको क्वालिटी मिलती है इसके कैमरे की वो आपको बहुत ही कमाल की मिल जाती है। पोर्ट्रेट मोड के अंदर भी दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया से काम करता है और शॉर्ट्स वगैरह आप इससे कैप्चर करेंगे दोस्तों बहुत ही ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी का कैमरा इसके अंदर आपको मिल जाता है। तो कैमरे की परफॉर्मेंस भी बहुत बढ़िया है। इसी के साथ दोस्तों बात करें इसकी रैम और स्टोरेज को लेकर तो सत्ताईस हज़ार में इसमें आपको आठ जी बी रैम मिलती है, एट जी बी रैम है और one twenty eight G B internal storage दी गई है। एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज इसके अंदर आपको मिलती है, जिसमें से जो है उन्नीस जी बी के आसपास पहले से यूज्ड है। तो एक सौ आठ जी बी के आसपास जो है आपको फ्री स्टोरेज इसके अंदर मिल जाएगी। एंड्रॉयड का कौन सा वर्जन मिलता है, चलिए चलते हैं सेटिंग्स में, मैं आपको दिखा देता हूँ। रैम एक्सपेंशन का भी ऑप्शन मिल जाता है, आठ जी बी रैम और बढ़ जाएगी, सोलह जी बी रैम हो जाएगी। बाकी इसके अंदर आपको एंड्रॉयड का थर्टीन वर्जन दिया गया है, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है, लेटेस्ट वर्जन आपको मिल जाता है। चलिए इसको रीस्टार्ट करते हैं, देखते हैं कितना टाइम लगाता है ये रीस्टार्ट होने में। वैसे यूज़ करने में एक्सपीरियंस तो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको जो प्रोसेसर दिया गया है वो मिलता है स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव। अब ये चीज़ मुझे इसके अंदर सबसे ज़्यादा एवरेज लगी, इसके अंदर प्रोसेसर इतना बढ़िया नहीं दिया गया, हालांकि अच्छा तो मिलता है लेकिन इतना ज़्यादा बढ़िया भी नहीं मिलता जितना ज़्यादा इसका प्राइस है सत्ताईस हज़ार। ऐसा प्रोसेसर आपको पंद्रह सोलह हज़ार के फ़ोन्स में देखने को मिल जाते हैं आजकल, तो वो चीज़ जो है इसमें आपको सत्ताईस हज़ार में दी गई है। तो ये चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा डाउन लगी इसके अंदर, प्रोसेसर इतना बढ़िया नहीं मिलता। तो दोस्तों अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए, गेम वगैरह आपको बहुत ज़्यादा खेलने हैं, तो मैं आपसे यही कहूँगा आप दूसरे स्मार्टफोन्स भी जो है ज़रूर चेकआउट करिएगा। बाकी रीस्टार्ट टेस्ट में जो है काफ़ी अच्छे से परफॉर्म करता है ये फ़ोन, मतलब जो है ज़्यादा टाइम नहीं लेता और नॉर्मली उसके अंदर भी आपको दिक्कत नहीं होगी। रिफ्रेश रेट काफ़ी ज़्यादा है तो स्मूथनेस भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है डिस्प्ले की, और लैग टाइप का जो है देखने को नहीं मिलता, तो वो चीज़ काफ़ी बढ़िया है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो इसके अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है और चौवालीस वाट का चार्जर मिलता है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से आपको मिल जाएगा Vivo के V29e के अंदर, क्योंकि डिस्प्ले की क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है। बाकी अगर आप वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट पर यूज़ करेंगे ना तो बैटरी बैकअप आपको थोड़ा डाउन देखने को मिलेगा। सिक्सटी हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट पर आप यूज़ करेंगे तो बैटरी बैकअप और बढ़िया मिल जाएगा।
अब ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती है Vivo V29e के अंदर दोस्तों सत्ताईस हज़ार और उनतीस हज़ार में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इसको ख़रीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए। देखिए दोस्तों कुछ चीज़ें तो इसमें बहुत ही कमाल की हैं, अगर आपके लिए यही चीज़ें इंपॉर्टेंट है तो आप इस फ़ोन को ख़रीद सकते हैं। एक तो इसके अंदर आपको दोस्तों डिज़ाइन जो मिलता है बैक साइड से वो बहुत ही कमाल का मिलता है। तो अगर आपको फ़ोन के अंदर जो डिज़ाइन बढ़िया चाहिए तो Vivo के फ़ोन्स तो हमेशा होते ही बढ़िया हैं दोस्तों डिज़ाइन को लेकर और दूसरे स्मार्टफोन्स के कंपेरिजन में, तो वो चीज़ आपको बहुत बढ़िया मिलती है। आप अच्छे डिज़ाइन के लिए इसको खरीद सकते हैं। कैमरा अगर आपको बढ़िया चाहिए तो दोस्तों ये चीज़ भी आपको बहुत ही बढ़िया मिल जाती है। इसके अंदर कैमरे की परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दी गई है, तो दोस्तों कैमरा जो है इसके अंदर आपको अच्छा मिल जाता है, बढ़िया कैमरे के लिए आप इसको खरीद सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको डिस्प्ले बढ़िया चाहिए तो डिस्प्ले का साइज़, डिज़ाइन, कर्व डिस्प्ले है। इसी के साथ दोस्तों क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी है, फीचर्स भी आपको बढ़िया मिल जाते हैं। तो लगभग सारी खूबियाँ डिस्प्ले को लेकर काफ़ी कमाल की इसके अंदर आपको मिल जाती हैं। बढ़िया डिस्प्ले के लिए आप इसको खरीद सकते हैं। और दोस्तों इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज भी अच्छी दी गई है। अगर दोस्तों आपको two fifty six G B storage चाहिए, आपको स्टोरेज ज़्यादा चाहिए तो दोस्तों आप जो है उनतीस हज़ार में इसको खरीद सकते हैं। आपको स्टोरेज काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगी। दो सौ छप्पन जी बी तो आपका काम चल जाएगा दोस्तों अगर आपको स्टोरेज ज़्यादा चाहिए। और दोस्तों अगर आपको बैटरी बढ़िया चाहिए तो वो चीज़ भी इसके अंदर आपको बढ़िया मिल जाती है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा। तो ये चीज़ें जो है काफ़ी बढ़िया है। बस मुझे इसके अंदर जो एवरेज लगी वो है इसका प्रोसेसर। इसके अंदर आपको जो परफॉर्मेंस मिलती है रेट के हिसाब से अच्छी मिल जाती है, लेकिन दोस्तों वही बात है कि अगर आपको गेमिंग ही करनी है ना, मतलब नॉर्मली उसके अंदर आपको दिक्कत नहीं होगी, लेकिन इसके प्राइस के हिसाब से जो आपको प्रोसेसर दिया गया है वो बहुत बहुत ज़्यादा जो है दोस्तों काफ़ी एवरेज ही मिलता है। ऐसा प्रोसेसर आपको काफ़ी कम प्राइस में भी देखने को मिल जाते हैं। तो मुझे इसका प्रोसेसर नॉर्मल लगा, बाकी चीज़ें क्वालिटी वाइज बहुत बढ़िया है। आप बताइएगा आपको Vivo का V29e कैसा लगा कैसे नहीं, नीचे कमेंट करके बताइएगा। इसका कंपैरिजन देखना आपको किसी और अपने पसंद के फ़ोन के साथ तो वो चीज़ कमेंट कर दिएगा। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपकी पसंद की वीडियो लाने की। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो उसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोज़ आप तक पहुँचते रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर करिएगा Whatsapp पर, फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।